नरकटियागंज श्रीराम लॉज में किसान कन्वेंशन 15 सितंबर 2021 सिकटा विधायक वीरेंद्र गुप्ता के अध्यक्षता में संपन्न हुआ, जिसमें 27 सितंबर को बिहार बंद का आह्वान किया गया। वहीं सभा को संबोधित करने से पहले किसान महासभा के सभी लोग एवं पश्चिमी चंपारण के किसानगण के द्वारा 600 किसान जो अपना बलिदान काला कृषि कानून के प्रदर्शन में दे चुके हैं, उनके लिए एक मिनट का मौन रखा गया। न्यूज़ नाइन टाइम्स, नरकटियागंज से रंजीत गुप्ता की रिपोर्ट। मुख्य वक्ता एवं राष्ट्रीय उपाध्यक्ष किसान महासभा के शिव सागर शर्मा ने कहा कि भारत सरकार द्वारा तीन काला कानून लागू किया गया है, जिसमें तीनों कृषि कानून किसानों के लिए गुलामी एवं आत्महत्या करने जैसी। उन्होंने कहा कि आज़ाद भारत में किसानों के लिए कभी भी ऐसी समस्या नहीं आई थी कि खेतों की नीलामी एवं किसानों की गुलामी इस सरकार में देखने को मिल रही है, जहां किसानों को बाढ़ तथा अन्य प्राकृतिक आपदा से क्षति के कारण उन्हें मुआवजा नहीं दिया जाता। पेन और पेपर एवं जांच पड़ताल में ही मुआवजे की राशि को गमन कर लिया जाता है, यहां तक कि उनके हक और हिस्से को भी राशि छीन ली जाती है। वहीं बता दें कि आज के समय में पंजाब में जो गेहूं की खेती किसानों के द्वारा की जाती है और जितनी गेहूं की उपज पंजाब में किसानों द्वारा होती है, उस हिसाब से अमेरिका भी खेती के मामले में खड़ा नहीं हो सकता। आज कृषि कानून को लेकर दिल्ली में आए हुए किसान, जो कि हर राज्य से पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान के 600 किसानों ने अपना बलिदान दे चुका है, लेकिन भारत सरकार अभी तक किसान के हित में कोई कानून नहीं सोच रही है। वहीं गन्ना उत्पादक महासभा के राज्य अध्यक्ष ने कहा, आज कोई भी लड़का ये नहीं कहना चाहता कि हम किसान के बेटे हैं। हर लड़का यही कहना चाहता है कि हम डॉक्टर या दरोगा या वरीय पदाधिकारी का बेटा है, क्योंकि भारत सरकार किसानों को कोई सुविधा मुहैया नहीं कराती जिससे कि वह अपना खेती अच्छे ढंग से कर सके। वहीं उन्होंने कहा कि बिहार सरकार चुनाव के समय बहुत बड़ी बड़ी बातें करती है कि किसानों को अच्छे से अच्छे गन्ने का मूल्य दिया जाएगा और किसानों की खेती के लिए बिजली पानी की व्यवस्था की जाएगी। बिहार में जितने भी चीनी मिल बंद है उसे पुनः चालू करा लिया जाएगा, जिसमें उस क्षेत्र के युवा और किसानों को रोजगार मिल सकेगा और वह अपने गन्ना सही समय पर गिरा सकेंगे। लेकिन बता दें कि आधा से ज़्यादा चीनी मिल अभी तक बंद पड़ा हुआ है और जो चालू है वह भी बंद होने के कगार पर है। लेकिन जो चीनी मिल चालू है वह भी किसानों को सही समय से गन्ना गिराने का पुर्जा नहीं दे पाती है, जिससे किसानों का गन्ना खेत में ही आधे सूख जाते हैं। और आज किसानों के गन्ने के मूल्य को लेकर सरकार अनदेखी कर रही है, जिससे किसान मजबूर है। उन्होंने कहा कि सरकार काला कानून के जरिए पूंजीपतियों से मिलकर किसानों की जमीन को छीन लेना चाहती है। पहले किसान अपना अनाज लेकर किसी मार्केट या अनाज मंडी में अपना अनाज सही मूल्य पर बेचकर अपनी खेती में लगे हुए रुपयों को निकाल लेते थे, लेकिन किसी मार्केट या अनाज मंडी को बंद कर देने से किसानों के पेट पर लात मारने जैसी है, जिससे किसानों में काफ़ी आक्रोश दिख रहा है। इसलिए उन लोगों ने सरकार के विरुद्ध 27 सितंबर 2021 को बिहार बंद का आह्वान किया है। वहीं सिकटा विधायक वीरेंद्र गुप्ता ने कहा कि यह सरकार तानाशाही रवैये को अपना रही है और पूंजीपतियों की बैंकों को भर रही है। इस प्रकार देखा जाए तो अमीर अमीर होते जा रहे हैं और गरीब गरीब होते जा रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ किसान इतने मजबूर हैं कि दिन रात खेत में मेहनत करने के बावजूद भी उनको सही कीमत गन्ना और अनाजों का नहीं मिल पाता। और सरकार ने तीन कृषि कानून लागू कर यह साबित कर दिया कि यह सरकार पूंजीपति अंबानी एवं अदानी की है। यदि भारत सरकार ने तीनों कृषि कानून को समाप्त नहीं किया तो बिहार के किसानों के लिए मैं हर संभव आवाज़ उठाता रहूंगा और कृषि काला कानून को समाप्त कराने के लिए विधानसभा में किसानों की आवाज़ को बुलंद करता रहूंगा, जब तक कि यह तीनों काला कृषि कानून भारत सरकार खत्म नहीं कर देती। इस प्रकार सभी लोगों ने अपना विचार सरकार के विरोध में रखा। NewZ9 टाइम्स।